आज के समय में इलेक्ट्रिक वाहनों का दौर चल रहा है। इलेक्ट्रिक वाहनों की पॉपुलैरिटी की शुरुआत हुई थी इलेक्ट्रिक स्कूटर से, फिर इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर्स ग्राहकों द्वारा पसंद किए गए और अब इलेक्ट्रिक बाइक्स भी ग्राहकों द्वारा काफी पसंद की जा रही हैं। ऐसे में इस साल कई ऑटोमोबाइल कंपनीज ने अपनी इलेक्ट्रिक बाइक्स लॉन्च की हैं और बीते दिनों में देश की प्रमुख क्लासिक लुक वाली परफॉर्मेंस बाइक निर्माता कंपनी Royal Enfield ने भी अपनी नई इलेक्ट्रिक बाइक को लॉन्च करने की घोषणा की थी। लेकिन कंपनी Royal Enfield को इलेक्ट्रिक अवतार में पेश करे उससे पहले ही इंटरनेट पर एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें Royal Enfield क्लासिक 350 का नया अवतार सामने आया है। इसमें खास इलेक्ट्रिक कंपोनेंट का प्रयोग किया गया है और आज के इस वीडियो में हम आपको किसने इस इलेक्ट्रिक Royal Enfield बाइक को तैयार किया है से लेकर इसके फीचर्स के बारे में जानकारी देने वाले हैं। यकीन मानिए आपको इस वीडियो को देखने में काफी मजा आएगा, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए और ऐसे ही शानदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। जानकारी के लिए बता दें कि इस इलेक्ट्रिक कंपोनेंट को Kerala based startup Horn electric ने तैयार किया है और ये वीडियो भी उन्हीं के द्वारा सोशल मीडिया पर जारी किया गया है। इस बाइक के बारे में इस स्टार्टअप के लिजू वैद्यन ने कुछ बातें साझा की हैं, तो आइए जानते हैं इस नए इलेक्ट्रिक कंपोनेंट के बारे में कुछ जानकारियां डिटेल में। लिजू के मुताबिक वो इस इलेक्ट्रिक कंपोनेंट की फिलहाल टेस्टिंग कर रहे हैं। इस कंपोनेंट में उन्होंने 4.5 के डब्ल्यू की कैपेसिटी वाला लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया है। इस बैटरी को बाइक के इलेक्ट्रिक कंपोनेंट की जगह पर लगाया गया है और चार्जिंग टाइम की बात की जाए तो इसे फुल चार्ज करने में एक से आठ घंटे तक का समय लगता है, जो कि चार्जर पर निर्भर करता है। उन्होंने ये भी बताया कि ये कोई सिंगल किट नहीं है, बल्कि इस तकनीक को डेवलप करने के लिए कई अलग-अलग कंपोनेंट को शामिल किया गया है। फिलहाल उन्होंने इस इलेक्ट्रिक कंपोनेंट को टेस्टिंग मोड में ही रखा है और इसमें और भी बेहतर फीचर्स शामिल करने में लगे हुए हैं। अब इस कंपोनेंट से मिलने वाले फायदे की बात करें तो इसका बाइक में इस्तेमाल किए जाने के बाद बाइक अपने रेगुलर इंजन से ज्यादा पावर देती है। जी हाँ, लीजू के मुताबिक नॉर्मली Royal Enfield क्लासिक 350 को 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड पकड़ने में अधिकतम 16 सेकंड लगते हैं। वहीं इस इलेक्ट्रिक कंपोनेंट का इस्तेमाल करने के बाद क्लासिक 350 को 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड पकड़ने में सिर्फ 12 से 14 सेकंड लग रहे हैं। जब लीजू से पूछा गया कि इस कंपोनेंट के इस्तेमाल करने के बाद बाइक की कीमत कितनी होगी, तो उनका कहना था कि फिलहाल हम कीमत के बारे में कुछ नहीं कह सकते, लेकिन इस इलेक्ट्रिक कंपोनेंट के इस्तेमाल के बाद बाइक की एक शोरूम कीमत में 30 से 40 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हो सकती है। ड्राइविंग रेंज की बात करें तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि ड्राइविंग रेंज स्पीड पर निर्भर करती है और लीजू ने बताया कि 60 से 80 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड पर बाइक को चलाने से ये 150 से 200 किलोमीटर तक की रेंज देगी। साथ ही जानकारी के लिए आपको ये भी बता दें कि लीजू ने कहा है कि अभी के समय में भारत में किसी भी व्हीकल को इलेक्ट्रिक कंपोनेंट के माध्यम से बदलना गैरकानूनी है और इसके लिए हमें गवर्नमेंट की मंजूरी और सर्टिफिकेट की जरूरत होगी। फिलहाल तो हम इस प्रोडक्ट को डेवलप कर रहे हैं, वक्त आने पर हम इसे गवर्नमेंट द्वारा सर्टिफाइड भी करवाएंगे, जिसके बाद हम ये प्रोडक्ट लोगों तक पहुंचा सकेंगे। तो दोस्तों, इस इलेक्ट्रिक कंपोनेंट के बारे में अपनी राय हमें कमेंट में जरूर बताइए और हमें यकीन है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो जल्दी से इसे लाइक और शेयर करने के साथ ऐसे ही चौंका देने वाली ऑटो न्यूज सबसे पहले जानने के लिए हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.